जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SHIVA ONLINE CLASSES में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं 15 क्वेश्चंस जो कि भारत के संविधान से संबंधित हैं। और आप सभी को बता दें दोस्तों कि इंडियन आर्मी, उसके बाद में आरपीएफ, सीआरपीएफ, सीआईएसएफ, आईटीबीपी, एसएसबी, बीएसएफ और आसाम राइफल, जितने भी फोर्सेस हैं इंडिया के संविधान से एक या दो क्वेश्चन हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो ये जो वीडियो है दोस्तों वो आर्मी और एसएससी जीडी दोनों के लिए ही आज बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना, क्योंकि दोस्तों एक एक क्वेश्चन इस वीडियो में अच्छे और सिलेक्टेड लेवल का है, ठीक है, जो कि पिछले एग्जाम्स में आपके रिपीट हो चुके हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस जरूर कर लें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, संविधान सभा के प्रतिनिधियों का चुनाव कब हुआ? संविधान सभा के प्रतिनिधियों का चुनाव कब हुआ? तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है जुलाई अगस्त 1946 में संविधान सभा के प्रतिनिधियों का चुनाव हुआ था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टू है, संविधान सभा के कुल संविधान सभा के लिए कुल कितने सदस्य चुने गए थे? संविधान सभा के लिए कुल कितने सदस्य चुने गए थे? तो क्वेश्चन नंबर टू का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी दो सौ छियानवे। क्वेश्चन नंबर थ्री है, संविधान सभा के लिए चुने गए सदस्यों में से कांग्रेस के कितने सदस्य थे? संविधान सभा के लिए जो सदस्य चुने गए थे उनमें से कांग्रेस पार्टी के कितने सदस्य थे? तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए दो सौ आठ सदस्य, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें ये जो क्वेश्चन है दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और आपके एग्जाम्स में ये आ चुके हैं। मैं आपके लिए जो भी क्वेश्चन लेकर आता हूं दोस्तों बहुत सोच समझकर और बहुत अच्छे सेलेक्टेड लेवल के क्वेश्चन मैं सेलेक्ट करता हूं, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर फोर है, संविधान सभा की पहली बैठक कब हुई थी? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, जो संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी वो कब हुई? तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर ऑप्शन सी नौ दिसंबर 1946 के लिए संविधान सभा की जो है वो प्रथम बैठक की गई थी। क्वेश्चन नंबर फाइव, संविधान सभा की पहली बैठक में कितने सदस्यों ने भाग लिया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। तो क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए दो सौ सात सदस्यों ने संविधान सभा की प्रथम बैठक में भाग लिया था।
क्वेश्चन नंबर सिक्स है, संविधान सभा की पहली बैठक कहाँ हुई थी? संविधान सभा की पहली बैठक कहाँ हुई थी? तो संविधान सभा की पहली बैठक हुई थी दोस्तों दिल्ली में, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर सिक्स का सही answer option A Delhi. Question number seven है, संविधान सभा के स्थायी सभापति का निर्वाचन कब हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है ऑप्शन डी 11 दिसंबर 1946 के लिए संविधान सभा के जो है दोस्तों स्थायी निर्वाचन का, सॉरी, स्थायी सभापति का निर्वाचन हुआ था। क्वेश्चन नंबर एट है, संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? ये क्वेश्चन दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं बता रहा हूँ ये हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम्स में क्वेश्चन आएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा संभावना है इस क्वेश्चन की आपके एग्जाम में आने की। तो क्वेश्चन नंबर एट है दोस्तों, संविधान सभा की प्रारूप समिति का गठन कब हुआ था? तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर ऑप्शन ए 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस। क्वेश्चन नंबर नाइन है, संविधान सभा के गठन के समय भारत के गवर्नर जनरल कौन थे? ये क्वेश्चन भी दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट है। तो संविधान सभा के गठन जब हुआ था उस समय भारत के जो गवर्नर जनरल थे उनका नाम क्या था? तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है option C Lord Mountbatten. Question number दस है, संविधान सभा का प्रमुख सलाहकार किसे नियुक्त किया गया था? क्वेश्चन नंबर दस का सही आंसर है option A doctor B N Rao. Question number ग्यारह की तरफ चलने से पहले आप सभी को बता दें कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को बिल्कुल फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो हमारे टेलीग्राम चैनल से इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका जो लिंक है दोस्तों वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और आप टेलीग्राम पे जाके SHIVA ONLINE CLASSES सर्च भी कर सकते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, भारत में संविधान, भारत के संविधान में कुल कितने भाग हैं? भारत के संविधान में कुल कितने भाग हैं? तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह का सही आंसर होगा ऑप्शन ए बीस भाग। क्वेश्चन नंबर ग्यारह से पंद्रह दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो भारत के संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? यह है क्वेश्चन नंबर बारह, भारत के संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं? तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही आंसर है ऑप्शन ए तीन सौ पचानवे अनुच्छेद। क्वेश्चन नंबर तेरह है, भारत के संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? भारत के संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो क्वेश्चन नंबर थर्टीन का सही आंसर ऑप्शन ए बारह।
क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, भारत के संविधान की रचना में कुल कितना समय लगा? दोस्तों ये क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मैं आपको बता रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि आप आर्मी की तैयारी कर रहे हैं या फिर एसएससी जीडी की तैयारी कर रहे हैं, आपके लिए ये क्वेश्चन है ना, सभी के सभी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ठीक है। पूरे के पूरे क्वेश्चन महत्वपूर्ण हैं, क्योंकि दोस्तों जो डिफेंस के जो कांस्टेबल या फिर हेड कांस्टेबल लेवल तक का जो एग्जाम होता है उसमें सभी फोर्सेस के जो एग्जाम होते हैं रिटन एग्जाम, उनमें सेम ही क्वेश्चंस आते हैं जीके के, ठीक है। तो ये क्वेश्चन दोस्तों आपके लिए मैं बता रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जैसे कि मैंने वीडियो के शुरुआत में भी कहा था आपसे कि इस वीडियो में से आपके लिए जो पंद्रह क्वेश्चन मैं लेकर आया हूँ, इसमें से दो या तीन क्वेश्चन आपको आपके एग्जाम में देखने के लिए जरूर मिलेंगे। तो भारत के संविधान की रचना में कुल कितना समय लगा? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टीन का सही आंसर ऑप्शन सी, भारत के संविधान की रचना में दोस्तों दो साल ग्यारह महीने और अट्ठारह दिन का समय लगा था। दो वर्ष ग्यारह महीने अट्ठारह दिन में भारत का संविधान बनके तैयार हुआ था। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है और आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन, जिस समय भारत का संविधान लागू हुआ उस समय भारत के राष्ट्रपति कौन बनाए गए? तो जब भारत का संविधान लागू हुआ था तो भारत के राष्ट्रपति उस समय किसको बनाया गया? क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का सही आंसर है option A doctor Rajendra Prasad, ठीक है। भारत के प्रथम राष्ट्रपति अगर क्वेश्चन में पूछा जाता है तो कौन है? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो ये थे दोस्तों पंद्रह क्वेश्चन। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना। एक बार आपको फिर से बताना चाहता हूँ कि दोस्तों अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल के लिए डाउनलोड करना चाहते हैं, ठीक है, बिल्कुल फ्री में, आपके लिए इसको एक भी पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। मैं समझता हूँ आपकी प्रॉब्लम के लिए कि दोस्तों यूट्यूब चैनल वाले बोल तो देते हैं कि आपको फ्री में पीडीएफ दी जाएगी, लेकिन उसके बाद में आपको हर पीडीएफ के लिए पाँच से पंद्रह रुपये का पे करना पड़ता है। लेकिन आप हमारे टेलीग्राम चैनल पर विजिट करके देखिए, जिसमें दोस्तों मैं जितनी भी वीडियो बनाता हूँ सभी की पीडीएफ फाइलें उसमें पड़ी हुई हैं, और आप आकर हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कीजिए। जैसे जैसे दोस्तों हम वीडियो पब्लिश करते रहते हैं उसी हिसाब से हमारे जो टेलीग्राम चैनल है उनकी वीडियोस की जो पीडीएफ फाइल है वो हमारे टेलीग्राम चैनल पर अपलोड होती रहती है। तो इस वीडियो की पीडीएफ फाइल भी आप बिल्कुल फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए दोस्तों कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।